नमस्कार दोस्तों, हमारी YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। इन 3 चीजों का दूध 7 दिनों तक पीने से शरीर के सारे रोग कट जाएंगे। दोस्तों, मनुष्य के भोजन में दूध ही एक ऐसा भोजन माना जाता है जिसको आहार शास्त्रियों ने पूर्ण भोजन बताया है। दूध के अंदर प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, दूध शर्करा, खनिज लवण, वसा और विटामिन आदि मनुष्य के शरीर को पोषण देने वाले तत्व जरूरत के मुताबिक मौजूद होते हैं, जिससे शरीर का निर्माण, संरक्षण और पोषण तीनों ही होते हैं। यह एक पौष्टिक भोजन है जो कि एक नवजात शिशु के लिए बहुत अधिक लाभकारी है। पशुओं से प्राप्त दूध के अलावा दूध को पाने के और स्रोत भी हैं, जैसे सोयाबीन, मूंगफली, तिल, नारियल आदि। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं सोयाबीन, तिल और मूंगफली का दूध बनाने की विधि। उसके बाद जानेंगे इनके चमत्कारी फायदों के बारे में। सोयाबीन की तरह ही अगर आपको तिल, मूंगफली या जिसका भी दूध बनाना हो, सबसे पहले उसे 12 घंटे तक पानी में भिगो दें। फिर उसे मिक्सी आदि में पीसकर उसका 6 गुना पानी में मिलाकर छान लें। आपका दूध तैयार हो जाएगा। इसी तरह नारियल की कच्ची गिरी को पीसकर दूध आप बना सकते हैं। नारियल को पानी में भिगोने की जरूरत नहीं है। तो आइए दोस्तों, अब जानते हैं इन दूध को पीने के चमत्कारी फायदों के बारे में। सोयाबीन दूध के फायदे। सोयाबीन का दूध में कैल्शियम, आयरन, फास्फोरस एवं विटामिन बी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। सोयाबीन का दूध बच्चों के लिए हमेशा लाभदायक होता है। यह कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। यह दिल के रोगी एवं हाई ब्लड प्रेशर वालों के लिए काफी लाभदायक है। यह uric acid नहीं बनाता, इसलिए गठिया रोग के लिए भी लाभदायक है। यह दिमाग से जुड़े रोगों, जिगर कमजोरी, याददाश्त, मिर्गी, कमजोरी, फेफड़ों की बीमारियां, Diabetes, खून की कमी, जिगर की खराबी, गुर्दे के रोग आदि में बहुत अधिक लाभदायक है। यह अम्लता बढ़ने के हर रोग में लाभदायक है। यह कैंसर होने से बचाता है। तिलों के दूध के फायदे। इसमें कैल्शियम अधिक पाया जाता है। इसके अलावा इसमें protein, carbohydrate, vitamin B, C, E, phosphorus, लोहा आदि मात्रा में पाए जाते हैं। प्रकृति ने इसे कई पोषक तत्व प्रदान किए हैं और इससे सभी जरूरी तत्व हमें मिल जाते हैं। इसकी चिकनाई में कोलेस्ट्रॉल नहीं पाया जाता। यह दिमाग की कमजोरी, दांतों की कमजोरी, त्वचा रोग एवं काम करने की शक्ति के लिए बहुत अधिक लाभदायक है। यह शरीर के त्रिदोषनाशक है। इसके अच्छे गुणों की वजह से हवन, तप, पूजा आदि में इसका विशेष महत्व है। नारियल दूध के फायदे। इसके अंदर विटामिन ए, बी, सी, कैल्शियम, लोहा, फास्फोरस आदि खनिज तत्व पूरी मात्रा में पाए जाते हैं। इसमें अच्छी क्वालिटी के क्षारीय तेल पाए जाते हैं और इसमें प्रोटीन एवं कार्बोहाइड्रेट होते हैं। इससे स्वास्थ्य उन्नत होता है। इसके उपयोग से kabaj एवं हर प्रकार की सूजन दूर होती है और छोटे बच्चों में सूखा रोग नहीं होता। अब जानते हैं मूंगफली दूध के फायदे। इसके अंदर भी प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, चिकनाई, विटामिन ए, बी, कैल्शियम, लोहा, फास्फोरस आदि पूरी मात्रा में पाए जाते हैं। यह शक्तिदायक होता है, पाचन तंत्र को ठीक रखता है, दिमाग की कमजोरी को दूर करता है। तो दोस्तों, आप भी इन दूधों का सेवन करके इससे होने वाले फायदों को उठा सकते हैं और बहुत सारी बीमारियों से बचे रह सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इन दूध का सेवन लगातार करते हैं तो आप अपने शरीर में चमत्कार देखेंगे। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।